आपका question है if x is equal to minus 1 y is equal to 2 is a solution of equation आपका दिया है 3x plus 4y is equal to k find the value of k ठीक है तो इसने क्या कहा कि it is the solution of that तो इसने आपका दिया क्या है इसने दिया है this is your equation तो 3x plus 4y is equal to k ठीक है और आपका solution क्या दिया हुआ है उसने x is equal to minus 1 and y is equal to 2 ठीक है तो इसने कहा solution है यह यहां पर आपका आजाएगा lhs is equal to rhs ठीक है तो तभी यह इसका solution है otherwise no ठीक है ना तो अब हम क्या करेंगे x की जगह पे we will put minus 1 और y की जगह पे हम put करेंगे 2 तो हमारा क्या आएगा 3 into minus 1 plus 4 into 2 that is equal to k ठीक है तो क्या होगा आपका 3 into 1 is 3 और sin is minus तो आपका आगया minus 3 plus 4 into 2 कितना होता है 8 that is equal to k तो minus 3 plus 8 is 5 तो आपका आगया 5 is equal to k तो आपको आपको के की वैल्यू निकालने थी तो k की वैल्यू इस 5 आपको इस टाइक से को करना है क्यों आपके रिचे में चैंट अट है अग्यों है है था